हेलो फ्रेंज विल्कम बेक टो माई ओर्लेन पोर्टल राज एडूकेशन सेंटर कैसे हैं आप सभी अक्सर मैंने देखा है लोगों को आपस में बहस करना अगर आप कोई वर्ग कर रहे हैं तो अपने काम में लगे रहे हैं लोग आपके विकास में बाधा बनते हैं आपको लोग ही टोकेंगे रोकेंगे इल्जाम लगाएंगे आपको गलत साबित करेंगे अगर आपको लगता है कि आप सही हैं आप सच्चे इमानदारी से काम कर रहे हैं तो बस उपर वाले पे विश्वास करिए और काम करते रहे हैं लोगों में आप अपना समय वेस्ट मत करिए लोगों की बातों को मत सुनिए क्योंकि लोग ही आपको आगे बढ़ने देना नह जगे जगे पर वो आपको बदनाम करेंगे, आपको बेज़ित करेंगे, एल्जाम लगाएंगे, सक करेंगे, रोकेंगे, टूकेंगे, तो लोगों को आप इगनोर करेंगे, किस किस को आप जवाब देंगे, किस किस से आप बदला लेंगे, कितनी दुनिया को आप इट्स नौट पॉसिबल ये संभो नहीं है आप अपना बहेश करने में अगर आप टाइम लगाएंगे उनको बदला लेने में आप टाइम लगाएंगे तो आपका ये वक्त जाया करेंगे तो मेरा तो यही मानना है कि आप अपने कर्म करते रहें फल की चिंता मत करिए फल आपका बाई डिफॉल्ट आता है आप इमानदारी से सच्ची लगन से कंटिनिवसली लगातार आगे बढ़ते रहें काम करते रहें लोगों का काम है कहना अगर आप सुनने लगे वहीं पर आपका विकास रुख जाता है आप अपने जो लच आपका जो टारगेट है जो एम है उस पे आप नहीं पहुँच पाते हैं आप अपने पैरेंस की बात सुनिए पैरेंस आपको सही गाइडेंस देंगे क्योंकि किसी के भी पैरेंस यह नहीं चाते हैं कि हमारा बेटा या बेटी आगे बढ़ने में उसे कोई भी बाधा बने वो हमेशा आपको गाइड करेंगे आपको सही राह देंगे तो लोगों की बातों में बिल्कुल भी ना आएं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को फैलाते रहें क्योंकि मैंने अभी तक जितने भी मोटिवेशनल वीडियोज हैं एकडमिक से रिलेटेड हैं मैस हो साइंस हो कंप्योटर हो एक्स वाई और सब्जेक्टिवल क्लासेस हैं या एडवांस टेक्नलोजी से रिलेटेड जो भी लेक्चर्स हम प्रोवाइड करते हैं तो राज जो केसन सेंटर में मैंने अभी तक काफी सारे लेक्चर्स अपलोड किया है वहां पर जा करके आप डिस्क्रिप्शन वाक्स में मैंने सभी यूटूब चैनल स्क्रिलिंग और वीडियो स्क्रिलिंग प्रोवाइड किया है चैनल में जा करके प्रेलिस्ट में जा करके आप वहां से watch कर सकते हैं और अभी तक जो मुझे सयोग मिल रहा है जो भी हमारे Facebook users है YouTube में जो users हैं लगभग जो viewers आज पहुंच चुके हैं वो दो लाग से उपर पहुंच चुके हैं तो यह आप सभी लोगों का सयोग है और आपने जो हमें इतना मौका दिया है समझा है लोगों के बीच में अपनी बातें रखने का तो उन सभी लोगों का हम बहुत तहदिल से आभार व्यक्त करते हैं आपका बंदन करते हैं अभी नंदन करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा हमारे इस लिए को फैलाते रहें और आगे बढ़ाते रहें और आप भी आंगे बढ़ते रहेंगे मोटीवेस्टनल हम आपको बताते हैंगे बाकी जो लाइप लासे मेरी कंटिन्यूसली चलती हैं और उसके बाद में मेरा जो राजीजू केसन सेंटर का दूसरा चैनल अभी ओपन हुआ है राजीजू केसन सेंटर कानपुर के नाम से वहां पर भी जा करके आप एड हो सकते हैं वहां पर मैंने डिस्क्रिप् अच्छ और जै हिंच जै भारत